वरदे वरदे हे वीणावादिनी वरदे। जी हाँ भक्तों, वीणावादिनी से वरदान प्राप्त करने का विशेष दिन अर्थात वसंत पंचमी या श्री पंचमी आ गया है और हमारी ओर से आप सभी को वसंत पंचमी की ढेरों शुभकामनाएं। जिस प्रकार से वसंत ऋतु प्रकृति के सौंदर्य को निखार देती है, सब कुछ सुंदर हो जाता है, उसी प्रकार से वसंत पंचमी के पावन पर्व पर माँ वीणावादिनी आप सभी के जीवन में सौंदर्य को बिखरा दें, सुख और सौभाग्य आप सभी के लिए लेकर आएं। इसी कामना के साथ हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं vasant panchami ki katha। तो चलिए शुरू करते हैं। उपनिषदों की कथा के अनुसार सृष्टि के प्रारंभिक काल में भगवान शिव की आज्ञा से भगवान ब्रह्मा ने जीवों और विशेष तौर पर मनुष्य योनि की रचना की, लेकिन वो अपनी रचना से संतुष्ट नहीं थे। उन्हें लगता था कि कुछ कमी रह गई है, जिसके कारण से चारों ओर मौन छाया रहता है। तब ब्रह्मा जी ने इस समस्या के निवारण के लिए अपने कमंडल से जल अपनी हथेली में लेकर संकल्प स्वरूप उस जल को छिड़क कर भगवान श्री विष्णु की स्तुति करना आरंभ किया। ब्रह्मा जी के द्वारा स्तुति को सुनकर के भगवान विष्णु तत्काल उनके सम्मुख प्रकट हो गए और उनकी समस्या जानकर भगवान विष्णु ने आदिशक्ति माँ दुर्गा का आवाहन किया। विष्णु जी के द्वारा आवाहित होने पर भगवती दुर्गा वहां पर तुरंत प्रकट हुईं। तब ब्रह्मा और विष्णु जी ने उन्हें इस संकट को दूर करने का निवेदन किया। ब्रह्मा जी और विष्णु जी की बातों को सुनने के बाद उसी क्षण आदिशक्ति माँ दुर्गा के शरीर से श्वेत रंग का एक भारी तेज उत्पन्न हुआ, जो एक दिव्य नारी के रूप में बदल गया। यह स्वरूप एक चतुर्भुजी सुंदर स्त्री का था, जिनके एक हाथ में वीणा, दूसरे हाथ में वर मुद्रा थी, अन्य दोनों हाथों में पुस्तक एवं माला थी। आदिशक्ति श्री दुर्गा के शरीर से उत्पन्न तेज से प्रकट होते ही उन देवी ने वीणा का ऐसा मधुर नाद किया जिससे संसार के समस्त जीव जंतुओं को वाणी प्राप्त हो गई। जलधारा में कोलाहल व्याप्त हो गया, पवन चलने से सरसराहट होने लगी। तब सभी देवताओं ने शब्द और रस का संचार कर देने वाली उन देवी की वाणी को अधिष्ठात्री देवी सरस्वती कहा। फिर आदिशक्ति भगवती दुर्गा ने ब्रह्मा जी से कहा कि मेरे तेज से उत्पन्न हुई ये देवी सरस्वती आपकी पत्नी बनेंगी। जैसे लक्ष्मी जी श्री विष्णु जी की शक्ति हैं, पार्वती महादेव जी की शक्ति हैं, उसी प्रकार ये सरस्वती देवी ही आपकी शक्ति होंगी। ऐसा कहकर आदिशक्ति श्री दुर्गा सब देवताओं के देखते देखते वहां से अंतर्ध्यान हो गईं। इसके बाद सभी देवता सृष्टि के संचालन में संलग्न हो गए।
भक्तों, सरस्वती देवी को वागीश्वरी, भगवती शारदा, वीणा वादिनी और वाग देवी सहित अनेकों नामों के साथ पूजा जाता है। भक्तों, एक अन्य कथा के अनुसार देवी सरस्वती ने जब एक बार भगवान श्री कृष्ण को देखा तब वे उन पर मोहित हो गईं। उन्हें अपने पति के रूप में पाना चाहती थीं। लेकिन जब भगवान कृष्ण को ये पता चला तब उन्होंने कहा कि वे केवल राधा रानी के प्रति समर्पित हैं। सरस्वती जी को मनाने के लिए उन्होंने वरदान दिया कि माघ के शुक्ल पक्ष की पंचमी को पूरा विश्व तुम्हारी विद्या व ज्ञान की देवी के रूप में पूजा करेगा। उसी समय भगवान श्री कृष्ण ने सबसे पहले देवी सरस्वती की पूजा की। तब से लेकर निरंतर वसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती की लोग पूजा करने लगे। तो भक्तों, ये थी बसंत पंचमी से जुड़ी हुई कथा। मां भगवती सरस्वती की आप सभी पर कृपा बनी रहे। नमो नारायण।